नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में धान खरीद में होगी देरी, लेकिन बढ़ेगा सरकारी मूल्य। झारखंड में किसानों से धान की खरीदारी देरी से शुरू होगी। राज्य सरकार द्वारा तैयारी पूरी नहीं करने के कारण यह समस्या सामने आई है। हालांकि अच्छी बात यह है कि हेमंत सरकार किसानों के धान खरीद का समर्थन मूल्य बढ़ाने जा रही है। जानकारी के मुताबिक लैप्स के माध्यम से धान की खरीदी 15 दिसंबर के बजाय अब 20 दिसंबर के आसपास की जाएगी। इसके अलावा धान खरीद के समर्थन मूल्य में बढ़ोतरी की घोषणा गुरुवार 7 दिसंबर को कैबिनेट बैठक में मंजूरी के बाद की जाएगी। बता दें, किसानों की मांग पर सरकार ने समर्थन मूल्य बढ़ाने का फैसला किया है। खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने संकेत दिया है कि बाजार मूल्य और सरकारी समर्थन मूल्य एक समान रहने से किसानों को हो रही परेशानी को देखते हुए सरकारी दर बढ़ाने की मांग की गई थी, जिस पर सैद्धांतिक सहमति मिल गई है। विभाग से जानकारी मिल चुकी है। अब कैबिनेट में फैसले के बाद गुरुवार शाम सरकार की ओर से इसकी औपचारिक घोषणा की जाएगी। फिलहाल धान खरीद की सरकारी दर दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल है। सरायकेला में बोले सीएम हेमंत, हम भागने वाले नहीं भगाने वालों में से हैं। बुधवार को सरायकेला में सीएम हेमंत सोरेन आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि जब हमने राज्य का बकाया मांगा तो मेरे ऊपर ईडी सीबीआई लगा दिया, हम भागने वालों में से नहीं है। बता दें, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तीसरे चरण में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरायकेला के गोड़पुर मैदान में आयोजित सभा को संबोधित करते हुए सरकार की योजनाएं गिनाई, प्राथमिकताएं बताई और सामाजिक सुरक्षा की बात की। साथ ही पूर्व की सरकारों को खासकर भाजपा पर जमकर हमला बोला। झारखंड में रोज बनेंगे 1800 घर, तब पूरा होगा अबुआ आवास। अबुआ आवास योजना हेमंत सरकार का ड्रीम प्रोजेक्ट है। इसके माध्यम से न केवल बेघरों को आवास देने की योजना है, बल्कि आने वाले समय में राजनीतिक फायदे भी लेने की तैयारी है। मगर जिस तरह से सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के दौरान अबुआ आवास को लेकर आवेदन मिल रहे हैं, उससे यह अंदेशा जाहिर की जा रही है कि कैसे सरकार इतने लोगों को आवास मुहैया कराएगी। बता दें, चालू वित्तीय वर्ष 31 मार्च तक 2 लाख लोगों को आवास देने की तैयारी सरकार की है, मगर कैसे धरातल पर उतरेगा यह कहना मुश्किल है, क्योंकि 31 मार्च तक का समय देखें तो कुल 116 दिन शेष बचे हैं, जिसमें सरकार को 2 लाख आवास बनाने हैं। इस तरह से करीब 1724 आवास प्रतिदिन यदि बनता है तो सरकार के लक्ष्य के मुताबिक राज्य की जनता को इस वित्तीय वर्ष में लाभ मिल पाएगा।
Jharkhand के 1000 स्कूलों में शुरू होगी जनजातीय भाषा में पढ़ाई। राज्य के छह जिलों खूंटी, लोहरदगा, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, सिमडेगा और साहेबगंज के 250 स्कूलों में पाँच जनजातीय भाषाओं में पढ़ाई हो रही है। अगले शैक्षणिक सत्र से चार नए जिलों को मिलाकर कुल 10 जिलों को 1000 प्राथमिक और मध्य विद्यालयों में जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू की जाएगी। शिक्षा विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। इन जिलों में स्कूलों के चयन के लिए सर्वे जल्द शुरू होगा। शुरुआती चरण में यह व्यवस्था कक्षा एक से तीन तक के लिए है। बताया गया है कि जिस जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू होगी, उसे बोलने वाले सत्तर फ़ीसदी या उससे अधिक बच्चों का नामांकन संबंधित स्कूलों में होना जरूरी है। वहीं जनजातीय भाषा में पढ़ाई शुरू करने के लिए संबंधित विद्यालय की प्रबंध समिति और बच्चों के अभिभावकों की सहमति भी जरूरी है। अगर बच्चों के अभिभावक सहमति नहीं देते हैं तो पढ़ाई शुरू नहीं होगी। आठ दिसंबर तक होगी बारिश, तेजी से गिरेगा पारा। देवघर बाबा नगरी में चक्रवात मिचौंग का असर काफी प्रभावित रहा। बुधवार सुबह से ही आसमान में बादल छाए रहे तथा सुबह दस बजे से देवघर में बारिश शुरू हो गई, जो देर रात तक जारी रही। वहीं इस बारिश से जनजीवन भी प्रभावित रहा। शाम में बाजार में दुकानें भी समय से पहले बंद हो गई। बारिश के साथ ही मौसम में ठंड भी बढ़ गई है। मौसम विभाग के अनुसार बुधवार को 8 एमएम बारिश रिकॉर्ड किया गया, जबकि देवघर का न्यूनतम तापमान 16 डिग्री और अधिकतम 22 डिग्री दर्ज किया गया। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार चक्रवात का असर 8 दिसंबर तक देवघर व आसपास के इलाके में रहेगा। इस दौरान ठंडी हवा के साथ साथ बारिश भी होगी। बारिश के कारण बोकारो होमगार्ड की बहाली कैंसिल। सेक्टर चार स्थित मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम में चल रही गृह रक्षक नौ नामांकन की बहाली प्रक्रिया के नौवें दिन तकनीकी शहरी पुरुष महिला अभ्यर्थी की शारीरिक एवं लिखित जाँच परीक्षा निर्धारित थी। अभ्यर्थी निर्धारित समय से बहाली स्थल पर पहुँचे थे, लेकिन सुबह से अचानक अत्यधिक बारिश होने के कारण निर्धारित शारीरिक व लिखित जाँच परीक्षा स्थगित कर दी गई। उक्त जानकारी गृह रक्षक नौ नामांकन समिति सदस्य सचिव सह जिला समादेष्टा रवि कुमार कुजूर ने दी है। बताया है कि बारिश के कारण अभ्यर्थियों को होने वाली कठिनाई को देखते हुए नव नामांकन समिति की ओर से 6 दिसंबर से व 7 दिसंबर 2023 को होने वाली शारीरिक एवं लिखित जाँच परीक्षा को तत्काल प्रभाव से स्थगित कर दिया गया है। Jharkhand के नए मुख्य सचिव एल खियांगते बने। राज्य सरकार ने एल खियांगते को राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया है। वह राज्य के चौबीसवें मुख्य सचिव होंगे। कार्मिक प्रशासनिक विभाग की ओर से अधिसूचना जारी कर दी गई है। अधिसूचना में कहा गया है कि राज्य के मुख्य सचिव के पद पर पदस्थापित सुखदेव सिंह उन्नीस सौ सतासी बैच को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान के महानिदेशक के पद पर पदस्थापित किया जाता है।
वहीं श्री कृष्ण लोक प्रशासन संस्थान के महानिदेशक के पद पर पदस्थापित एल खियांगते उन्नीस सौ अठासी बैच को अगले आदेश तक राज्य के मुख्य सचिव के पद पर पदस्थापित किया जाता है। राज्य सरकार द्वारा तबादले से संबंधित अधिसूचना जारी होने के तत्काल बाद सुखदेव सिंह ने स्वतः पद त्याग दिया है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज मिल सकती है बड़ी खुशखबरी। Jharkhand सरकार की कैबिनेट की बैठक 7 दिसंबर को दिन के चार बजे से होगी। बैठक में विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से आहूत करने का प्रस्ताव आएगा। वहीं सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के छात्रों को भी एससी, एसटी, ओबीसी के छात्रों के बराबर छात्रवृत्ति दिए जाने का प्रस्ताव आ सकता है। मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत छात्रवृत्ति के लिए संशोधित दर की स्वीकृति का प्रस्ताव कैबिनेट को भेजा गया है। इसके तहत एससी, एसटी और ओबीसी के बच्चों के बराबर ही सामान्य वर्ग के बच्चों को भी पैंतालीस सौ रुपये की छात्रवृत्ति दी जाएगी। स्कूली साक्षरता विभाग ने प्रस्ताव भेजा है। वहीं कैबिनेट में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा कक्षा नौ से बारह तक में अध्ययनरत सभी कोटे के छात्रों को निःशुल्क कॉपी उपलब्ध कराई जाती है। इसकी राशि वर्तमान में बीस रुपये प्रति कॉपी निर्धारित है। इसे अधिकतम तीस रुपये प्रति कॉपी किया जा सकता है। Jharkhand में मिसिर बेसरा व अनल की टीम से पुलिस की मुठभेड़। चाईबासा जिले के छोटा नागरा थाना क्षेत्र के सरांडा जंगल में भाकपा माओवादी के शीर्ष नक्सली की टीम से बुधवार को दिन के करीब 12 बजे Jharkhand पुलिस और सीआरपीएफ के भीषण मुठभेड़ हुई। इस दौरान दोनों ओर से करीब एक घंटे तक सैकड़ों राउंड गोलियाँ चली। मुठभेड़ में एक एक करोड़ के इनामी दो नक्सली पुलिस ब्यूरो मिसिर बेसरा और सेंट्रल कमेटी के सदस्य अनल उर्फ पतिराम मांझी की टीम शामिल थी। इस दौरान पुलिस को भारी पड़ता देखकर नक्सली जंगल का लाभ उठाकर भाग निकले। खबर है कि मुठभेड़ में कुछ नक्सली घायल भी हुए हैं। हालाँकि चाईबासा पुलिस अधिकारियों की ओर से अब तक इसकी आधिकारिक रूप से पुष्टि नहीं की गई है। Jharkhand में तेजी से घट रही आदिवासियों की आबादी, निशिकांत दुबे। लोकसभा में बुधवार को भाजपा के निशिकांत दुबे ने Jharkhand में आदिवासी समुदाय की आबादी घटने का मुद्दा उठाते हुए इसकी जांच और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी लागू करने की मांग की है। निशिकांत दुबे ने शून्यकाल में यह मुद्दा उठाते हुए कहा है कि साल उन्नीस सौ इक्यावन में राज्य में आदिवासी समुदाय की जनसंख्या छत्तीस फीसदी थी, जो अब घटकर मात्र चौबीस प्रतिशत रह गई है। राज्य सरकार के सहयोग नहीं करने पर रुकी है रेल परियोजनाएँ, रेल मंत्री। Jharkhand में राज्य सरकार की ओर से सकारात्मक पहल नहीं करने के कारण रेल की कई परियोजनाओं का कार्य नहीं हो पा रहा है। यह बातें लोकसभा में रांची के सांसद संजय सेठ के पूछे गए सवालों के जवाब में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव दी है। केंद्रीय मंत्री ने बताया है कि रांची लोकसभा क्षेत्र में छह ओवरब्रिज का निर्माण होना है, जिसमें तीन रोड ओवरब्रिज है। इसके अलावा बारह अंडरपास का भी निर्माण होना है। बताया चुटिया पावर हाउस के पास नामकुम रांची स्टेशन के बीच रेलवे फाटक के स्थान पर रोड ओवरब्रिज का निर्माण किया जाना है, परंतु राज्य सरकार के द्वारा इसे अभी तक अंतिम रूप नहीं दिया गया।
इसके अलावा रांची पिस्का के पास नयासराय में रेल फाटक के समीप रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण पूरा कराना है। यहाँ पर रेलवे के द्वारा अपने हिस्से का कार्य पूरा कर लिया गया। शेष कार्य राज्य सरकार के द्वारा किया जाना है, जो अभी तक नहीं किया जा रहा है। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 दिसंबर से 21 तक। Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र 15 से 21 दिसंबर तक आहूत होगा। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने सत्र आहूत करने संबंधी संसदीय कार्य विभाग के प्रस्ताव पर बुधवार को स्वीकृति दे दी है। शीतकालीन सत्र में पाँच कार्य दिवस होंगे। राज्य मंत्रिपरिषद की पिछली बैठक में विधानसभा सत्र का आवसन करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी। संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने बताया कि प्रस्ताव कैबिनेट के निर्णय की प्रत्याशा में राजभवन को मंजूरी के लिए भेजा गया था। जानकारी के अनुसार कैबिनेट की गुरुवार को होने जा रही बैठक में शीतकालीन सत्र से संबंधित प्रस्ताव पेश कर स्वीकृति ली जा सकती है। पूजा सिंघल केस में 11 दिसंबर को अगली सुनवाई। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल से जुड़े मामले में बुधवार को ईडी के विशेष न्यायाधीश पीके शर्मा की अदालत में ईडी ने गवाही दर्ज कराई। बुधवार को खूंटी ज़िले के तत्कालीन नजारा डीसी अभय नंदन की गवाही दर्ज की गई। पूजा सिंघल जब खूंटी की डीसी थी तो उस दिनों ईडी के गवाह वहां के नजारा डीसी के पद स्थापित थे। ईडी की ओर से प्रस्तुत गवाह ने मनरेगा घोटाले संबंधी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि विकास कार्यों की योजनाओं में दिए गए अग्रिम भुगतान से मिलने वाले कमीशन का हिस्सा पूजा सिंघल तक भी पहुंचता था। गवाही पूरे होने के बाद बचाव पक्ष की ओर से गवाह का प्रति परीक्षण किया गया, जो पूरा नहीं हो सका, जिसके बाद में अदालत ने अगली सुनवाई की तारीख 11 दिसंबर निर्धारित की है। कल्याणकारी योजनाओं का लाभ जनता तक पहुँचा रही है सरकार, सीता सोरेन। राज्य सरकार की कल्याणकारी योजनाओं का लाभ जनता तक पहुँचाने के लिए आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तहत पंचायत स्तर पर शिविर का आयोजन किया जा रहा है। शिविर में विभिन्न विभागों के प्रखंड तथा जिला स्तर के अधिकारी आप सबकी परेशानियों को दूर करने के लिए आ रहे हैं। अपनी समस्याओं को निसंकोच शिविर में अधिकारियों के पास रखें। उक्त बातें स्थानीय विधायक सीता सोरेन ने रामगढ़ प्रखंड के ठाडी हाट में आयोजित सरकार आपके द्वार के तहत लगे जनता दरबार में कही है। सत्रह साल का किशोर चतरा सिविल कोर्ट में बना चपरासी। सिविल कोर्ट में हुए चतुर्थवर्गीय कर्मचारियों की नियुक्ति काफी सुर्खियों में है। मंत्री के पुत्र बने चपरासी का मामला चर्चा का विषय बना रहा। अब निर्धारित उम्र से कम आयु के किशोर की नियुक्ति का एक नया मामला सामने आया है। सत्रह साल सात महीने छह दिन के किशोर की नियुक्ति सिविल कोर्ट में चपरासी के पद पर की गई है, जबकि नियुक्ति में अभ्यर्थी की न्यूनतम उम्र अठारह साल होनी चाहिए। लेकिन सुजीत कुमार, जिसका चयन चपरासी पद पर हुआ है, उसकी उम्र अठारह साल से कम है। इसके बाद भी चपरासी पद पर चयन किया गया। सिविल कोर्ट द्वारा नियुक्ति संबंधी निकाले गए नोटिफिकेशन में उम्मीदवारों की उम्र सीमा एक अगस्त 2022 को कम से कम 18 वर्ष निर्धारित की गई थी।
गुमला में मिचौंग ने मचाई तबाही, धान की फसल बर्बाद। साइक्लोन मिचौंग का असर गुमला जिले में भी पड़ा है। जिले के सभी बारह प्रखंडों में बारिश हुई है, जिससे धान की फसल को नुकसान हो रहा है। बारिश से धान की कटनी व मिसनी बंद है। खलिहान में धान को प्लास्टिक से ढक कर रखा गया है। इधर बीते दो दिनों से जिले भर में ठंड भी बढ़ गई है, परंतु कहीं भी अलाव की व्यवस्था नहीं की गई। ठंड बढ़ने से बच्चों के स्वास्थ्य पर भी व्यापक असर पड़ रहा है। अस्पतालों में बच्चों के इलाज के लिए अभिभावकों को देखा जा रहा है। डुमरी प्रखंड में सोमवार को बूंदाबांदी बारिश हुई है। वहीं मंगलवार को रात भर बारिश होती रही, जिससे धान कटनी प्रभावित हुई है। मिशन 2024 को लेकर बीजेपी ने कसी कमर। मिशन 2024 की तैयारी में जुटी बीजेपी के लिए भले ही पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणाम खुशियों से भरा है, मगर Jharkhand की लोकसभा सीट के लिए आया सर्वे चिंता बढ़ाने वाली है। दरअसल Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों के लिए पार्टी केंद्रीय नेतृत्व के द्वारा अब तक दो राउंड अलग अलग एजेंसियों के माध्यम से सर्वे कराई गई, जिसमें कई सीट पार्टी के लिए कमजोर बताई गई। Jharkhand की चौदह में से नौ सीट पर पार्टी की स्थिति मजबूत है, जबकि पाँच ऐसे सीट हैं जहां मेहनत करने की आवश्यकता जताई गई। कमजोर सीटों में संथाल और कोल्हान सीटें बताई गई, जो आदिवासी बहुल क्षेत्र में हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव मैदान 14 में से 12 सीट पर एनडीए की जीत हुई थी। बीजेपी के खाते में 11 सीटें हैं, जबकि एक सीट आजसू के पास है। खजाना भरने में जुटी हेमंत सरकार, चौबीस हजार करोड़ की लक्ष्य। राज्य सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 में कमर्शियल टैक्स से चौबीस हजार करोड़ की कमाई का लक्ष्य रखा है। इसे लेकर बुधवार 6 दिसंबर को विभाग के द्वारा उद्योगपतियों और व्यवसायियों के साथ संवाद कार्यक्रम आयोजित किया गया। राजधानी के एक बड़े होटल में आयोजित इस संवाद कार्यक्रम में Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के अलावे Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ साथ राज्य के कई औद्योगिक घरानों के लोग और व्यवसायी शामिल हुए। इसी मौके पर उद्योगपति ने सरकार को कई तरह से सुझाव भी दिए हैं। जीएसटी कंपनसेशन के साथ साथ कमर्शियल टैक्स के कई मामलों को संवाद कार्यक्रम में रखा गया है। धन्यवाद।